अब मैं अमारे हिंदी विभाग के चात्र चात्रों संद्रोद करता हूं कि मैं पहले रेणु यादव जो पिहेचुडे की चात्रा है रेणु यादव जी अब आईए अविक कवता सुनेदे आदरडी विद्वद्जन सभी को मेरा साधर पड़ाम इकने बड़े कवी गड़ों में एक मेरा बोलना असहसा महसूच हो रहा है लेकिन मैं हिंदी भाशी हूँ और हिंदी में कवितायें लिखती हूँ पहली बार दखिनी में बोलने जा रहे हूँ अगर कोई गलती हो तो मार्च है सरुविदित है कि आज कौन सा एतिहासिक दिन है इतने दस कवियों में से एक अकेली आज सुनाने भैटी है तो मैं नहीं कहूंगी कि और तों को बरावर का हक मिला है जबकि 21 सदी नारिवाग का है अगर इस में से पांस कवित्रियां होती पांस कभी होते तो मैं म इसे देखने एक तो है इस बात से पता चलता है कि हम आजादी की और अगरसर हैं इसी आजादी पर मैं कवित्रिया सुनाने जा रही हूँ मिंजे दुनिया देखनी थी उन्हों मेरे उपर जाला विछा दियाई और आखां पर आदर्शा की पत्या बांग दियाई और बोलें देखो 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 मैं अपने चोचा से जाला चलनी कर दी और पंजा से पत्या फार डालें मैं समझी मेरे कू आजादी मिल गए मैं खुले आसमाना में उड़ना चाहें उन्हों मेरे परां कतर दियाई और पिंजरां से बाहर निकाल को बोला उड़ो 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 मैं हासले का पंख लगाई पैरां से चलना सीखी और मैं समझी मैं आजाद हो गई मिंजे खुली हवा में चहचाना था उन्हों मेरे जबान मरोड दियाई और मंच पो लाके बोलें गाओ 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 मैं बेसुरी रागा में अपना गम गई मैं बेसुरी रागा में अपना गम गई और सब एक हो जाएंगे सोच को नाच उठी फिर एच समझी कि मैं आजाद हो गई मैं अपने पैरा से सफर करना चाही उन्हों मेरे रहम की बैसाखियां थमा दें और उपनिवेश की पगडंडियां पोला के बोलें चलो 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 फिर मैं सोची अब तो पूरा वदन जखमी हैं कौन सी बाता से डरना अब तो पूरा वदन जखमी हैं कौन सी बाता से डरना उन्हें इस दिखाए थे आदर्शा औरत का आईना उन्हें इच दिखाएं थे आदर्शा औरत का आईना उसको सच्ची समझ के इंतजार करती रही अब क्या देख रही हूं नफरता कड़वाहट दुश्मनिया अब क्या देख रही हूं नफरता कड़वाहट दुश्मनिया मिंजे समझ मू आने लगई अच्छे बुरे में फर अब बचाईच क्या बचाने को अब बचाईच क्या बचाने को वकट आ गया आजाद होने को हमें मंजिला की तरफ तूट को पड़े हमें मंजिला की तरफ तूट को पड़े हमें समझें हम आजाद हो गई खाली समझें तो आजादी नहीं मिलती अब भी पूरे को आजाद नहीं है आजादी की ओर बड़ नहीं आजादी की ओर बड़ नहीं अगर इजाज़त हो तो मैं एक खंदी में कविता सुनाना चाहूंगे यह मानो अतावादी कविता है ए मानो ए मानो मंदिर से मस्जिद गुर्द्वारा से गिर्जा घर मत दोड़ आस्था रख इश्वर में परंत विश्वास कर अपने कर्म में हस्त रेखाओं से भाग्य नहीं बदलता है चिन्तन और कर्म से ए मानो दुनिया बदलने की ठानी है तुमने स्वयम को तुने बदला कितना है दुनिया बदलने की ठानी है तुने स्वैम को तुने बदला कितना है पाने की तुमने गिंती कर रखी दुनिया को तुमने दिया कितना है गिरा रहे हो किस किस की नजर में गिरते हुए को उठाया कितना है ए मानो अपने आतंक से डराया सभी को तु स्वेम किसी से डरे तो नही बदले की भा से गुजर रहे हो सदा तु स्वेम किसी से आहत तो नही बन गए क्रूर निर्दई हत्यारे जीवनपत का यही एक आखरी रास्ता तो नहीं ए मानो दरपड में नहीं तु खुद में जाक सचाई नजर आ जाएगी दूसरों को नहीं तु खुद को टटोल अपुल्डता पुल्ड हो जाएगी मानवी प्रेम में तूसरधारक मानवेता सुतह स्थापित हो जाएगी मानवेता सुतह स्थापित हो जाएगी धन्याज़ अभी अनसारी निरान अनसारी हिंदी विभाग से हिंदी विभाग के में के छातर है मैं अनसारी से अन्रोद करता हूँ कि वो दो करता है दो सनाई अस्सलाम अलेकुम नमस्कार मैं हिंदी कविता से जुरू करना चाहता हूँ मेरे कविता का नाम है अभाव ग्रस्त रोडों पे हम रोज देखते हैं कितने भिकारी फिरते हैं तो वो भिकारी मैं बनकर यहां लिखाओं मैं हूँ मैं हूँ सब रहते हुए लावारिस एक गरीब एक भुका सबसे जानता हुआ अंजाना फिरता हूँ रोडों पे मांगता हूँ लोगों से रुपिया या टुकडा देते हैं कुछ खुशी से जड़काते हैं कुछ लोग दिखता है खाने को सब कुछ फिर भी पानी से भरता हूँ अपना पेट पूछा कभी भुक के मारे हो दयावान तो देता कुछ हो निर्दय तो कहता बुरा कुछ रातों को भूख से निन नहीं आती दिन को जाड़ा बारिश धूप सहन नहीं होती देखते हैं लोग दयावाव से करते नहीं दूर मुझे अभाव से निकला था घर से अपनों के ढखेलने से अब करता नहीं जी पलग कर देखूं उस और किसी वज़ा से प्यार से कोई देखता है तो देखता हूँ सारे परिवार का ब्यार उसमें ऐसे ही जिया करता हूँ जब आती है मौत तो लावार इस लाश मान कर कर देते नगर पलिकावाले कर देते हैं दहन संसकार अब एक दक्किनी बाशा में मुझे तो आती नहीं है फिर भी कोशिश किया हूँ दक्किनी को यह मैं लिया हूँ मैं दक्किनी हूँ मैं दक्षिन में मैं पैदा हुई मैं दक्किनी हूँ दक्षिन में मैं पैदा हुई दक्षिनी बनकर मैं पलि कुली ने मुझे को भोच सराया गवासी ने अपनाया था मेरे बारे में क्या-क्या की बोलता है मेरे बारे में क्या-क्या की बोलता है मेरे को लेकर इधर घसिटता हैं उदर घसिटता हैं एक जनाब उर्दु की हूँ बोलता हैं एक जनाब उर्दु की हूँ बोलता हैं एक साहब हिंदी की हूँ बोलता हैं आजी सुनता हैं खामा खां के कई को लड़ रहें मैं इनकी हूँ ना उनकी हूँ दोनों के बीच में वाली हुं दोनों के मिलाने वालीच मुड़ा आई मेरे बारे में फेका काई को फेक रही मेरे को उठा ले को खामा खा क्य परेशान हो रही लो मेरा मस बोलते हु उसुनो राज महलों में मेरी परवरश हुई राज महलों में मेरी परवरिश्वी आली जनाबों ने मुझे बड़ावा दिया बड़े बड़ों ने भी वहवा की तो मैं ऐसा फुली बाद में फैलते फैलते जगई आखिर आम लोगों की जबान बनी जब मैं जबर्दस्त थी भहुत हावा हिलाली थी मगर आज जीना का तो दम घूट रहे मेरी मेरी बैरी साथी मुझे जीने नहीं देती है वो काउन का को हैरान हो रहें क्या वो काउन का को हैरन हो रहें क्या वो जी जिसे तुम्हीं इंगलिश कताईं वो जी जिसे तुम्हीं इंगलिश कताईं हर जगा अपनाच बड़ापन बोलती है, मेरे रास्ते में फखक टांगड़ाती है, जीना मेरों मुश्किल करती है, आजी सुनताईं, आजी सुनो जी मेरे कुँ बनबन को हंदेरे खोड़ियों में धूल में फेक रहें। काईसा तो भी करको मेरे को, फिर फालो, फिर खाको, पीको, मोटी होको, मेरे बैरी साती, सावत अनको निंगल को बैठती हूँ, आजी बोले सरकाश करो जी, आजी मैं तुमारी घरवाली जी, मेरे अच्छे कते, मेरे प्यार कते, मेरे को भूलना नहीं, मेरे को छोड़ना नहीं, तुम्हारी दखीनी